तीस माई से शुरू हो रहे वर्ल्ड कप का हर क्रिकेट प्रेमी बेसब्री से इंतजार कर रहा है इसमें दो वॉम अप मैश खेल कर फार्टी टीम के खिलाडी खुद को इंगलेंड के हालातों के अनुरूप करने की कोशिश करेंगे टीम अपना पहला प्रेक्टिस मैश न्यूजिलेंड के साथ शनिवार को खेलेगी लेकिन इसे बीट टीम इंडिया के और जाउंडर प्लेयर विजश शंकर को चोट आने से पूरी टीम टेंशन में आ गई है असल में प्रेक्टिस के दोरान सेज केन बाद खलील एहमत की बाउंचर पर शंकर स्पुल करने गए और केन उनके बल्ले की टके हाथ पर लग गई इसके बाद से तुरन मैदान छोड़कर बाहर चली गई इससे अंदाजा लगाया था रहा है कि चोट गंभीर है हालांकि अभी आधिकारिक टोर पर किसी भी प्रकार की चानकारी साजा नहीं की गई है